असंगटित कामगारों के लिए भारत सरकार द्वारा चलाई कई प्रधानमंत्री श्रमयोगी मानधन योजना का शुबरम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एहमदाबाद से किया इस योजना के अंतरकत असंगटित क्षेत्र मजदूरों श्रमकों को साट वर्ष पूरे होने पर तीन हजार रुपए प्रतिमा पेंशन दी जाएगी सोलन में प्रधानमंत्री श्रमयोगी मानधन योजना का शुबरम सांसत बिरेंद्र कश्यप ने किया इस योजना के अंतरकत पात्र मजदूरों श्रमिकों को सांसत बिरेंद्र कश्यप ने इस योजना के अंतरकत कार्ड वित्रित किया भारी संख्या में मजदूर श्रमिक ने इस कारेकरम में भाग लिया सांसित बिरेंदर कश्यप ने इस योजना के लिए परधानमंतर निरेंदर मोदी का आभार प्रकट करते हुए कहा कि इस योजना से असंगटित क्षितर के कामगारों को लाव मिलेगा और उन्होंने कहा कि इस योजना से 60 वर्ष की आयू के बाद इन मजदूरों को प्रतिमा तीन हजार रुपए तक पिंशन मिलेगी सांसित ने इस योजना को लोगों के लिए बहुत लावकारी बताया देश के सभी उन और्गनाइज सेक्टर में जो हमारे मजदूर काम करते हैं चाए वो घरों में कोई जाडू पोचा करने वाली हैं चाए वो हमारे चोटे मोटे जो मजदूर हैं जो डिफृरंट कंपनीज हैं प्राइवेट कंपनीज हैं उनके पास या किसी दुकांदार क कोई काम करने वाला व्यक्ति है उन सभी श्रम, श्रमीओं को जो है वो आज मानने प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री, श्रम योगी मान देयी योजना का जो है उन Happiness आज उन्होंने की है एक ठारा साल से चालिस चाल तक उनको केवल 55 रुपय जमा करवाना है ठारा साल से और इतनी राशी 55 रुपय की वो केंदर की सरकार जो है वो जमा करेगी यानि 110 रुपय से जमा कराने से मासिक जो है वो 40 साल तक वो चलेगी और उसके बाद जो है साट साल के बाद वो जो है तीन हजार रुपे की पेंशन उस व्यक्ति को उस मजदूर को उस बेहन को जो है मिल जाएगी जब वो यनी थोड़े विर्दावस्ता में होगी तो इसलिए ये बहुत बड़ी स्कीम है और इस देश के सभी श्रमिकों के लिए मैं समझता हूँ कि एक बड़ा तोफा मालनिय नरेंदर मोदी जी के माद्यम से मिल रहा है